नाबालिक वाहन चलाते मिला तो पकड़ लेगी पुलिस। त्योहार के समय जहां बाजार में लोगों की भीड़ उमड़ रही तो वहीं वाहनों की आवाजाही भी बढ़ रही है। ऐसे में कई नाबालिग बच्चे भी वाहन लेकर सड़कों पर आ रहे हैं। इसी को रोकने के लिए सिवनी मालवा थाना प्रभारी संजय चौकसे अपने दल बल के साथ इसे रोकने के लिए सड़क पर उतर गए हैं। पुलिस द्वारा नाबालिग वाहन चालकों को समझाइश भी दी जा रही है तो साथ ही चालानी कार्रवाई भी की जा रही है। शहर के मध्य स्थित गांधी चौक पर पुलिस बल ऐसे नाबालिग वाहन चालकों पर भी कार्रवाई कर रहा है, जहां थाना प्रभारी की मौजूदगी में हो रही कार्रवाई से नाबालिग वाहन चालकों में हड़कंप मच गया है तो वहीं तेज साइलेंस लगाकर चलने वाले वाहन चालकों में भी पुलिस का डर बना हुआ है। पुलिस की इस कार्रवाई में एक बुलेट चालक को भी पुलिस ने रोका और उस पर भी पुलिस की कार्रवाई जारी है। थाना प्रभारी हाथ में चालान बुक लेकर दलबल के साथ इस कार्रवाई को अंजाम दे रहे हैं।
सर, किस तरीके की कार्रवाई आज की जा रही है?
देखिए, अभी आगामी समय में बड़े बड़े त्यौहार हैं और उसी को देखते हुए बाज़ारों में भी काफ़ी चहल पहल है, काफ़ी रश है और इसी तरह रोड पे भी काफ़ी यातायात का दबाव है। और हमें लगातार खबरें मिल रही हैं कि रोड पर नाबालिग बच्चे भी वाहन चला रहे हैं और कई लोग बहुत ज़्यादा आवाज़ देने वाले वाहन भी चला रहे हैं, साइलेंसर लगा लगा के चला रहे हैं और बहुत तेज़ स्पीड में चला रहे हैं। तो ऐसे लोगों को हम चिन्हित करके उन पर चालानी कार्रवाई कर रहे हैं। साथ साथ उनको और उनके परिवार वालों को भी समझाइश दे रहे हैं कि ना तो बहुत ज़्यादा आवाज़ देने वाले साइलेंसर उपयोग करें और ना ही क्या बोलते बहुत ज़्यादा स्पीड से चलाएं और नाबालिग बच्चों को वाहन भी नहीं चलाने दें, ताकि सभी लोग सुरक्षित रहें और अच्छे से त्यौहार सब लोग मना सके। कोई भी बच्चे के साथ घटना दुर्घटना होती है तो पूरे परिवार को उस चीज़ के भुगतना पड़ता है। और ऐसी स्थिति में हमारा प्रयास है कि लोगों को समझाइश के साथ साथ उन पर चालानी कार्रवाई भी की जाए, ताकि दोनों तरफा उनको एक संदेश चला जाए कि हाँ, ये सब चीज़ें हमारी सुरक्षा के लिए।